नमस्कार, din bhar ki बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं अंशिता श्रीवास्तव। इस बुलेटिन में आज बात होगी मोदी मंत्रिमंडल के विस्तार की। मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर एनडीए में मची रार की। जानेंगे कि क्या योगी भी कर रहे हैं अपनी Cabinet का विस्तार। हाईकोर्ट के जज पर सवाल उठाना कैसे पड़ा ममता को भारी। बिहार में कांग्रेस को मजबूत करने की क्या है तैयारी। और बुलेटिन के आखिरी में बात होगी किसानों के आंदोलन की। लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सुप्रीम कोर्ट का केंद्र और राज्य सरकारों को आदेश, केंद्रीय और राज्य सूचना आयोग के रिक्त पदों को जल्दी भरे सरकार, कोर्ट ने चार सप्ताह का दिया समय। राजकीय सम्मान के साथ हुई दिलीप कुमार की अंतिम विदाई, नम आंखों से पत्नी सायरा बानो ने दी विदाई, महान अभिनेता ने आज सुबह दुनिया को कहा अलविदा। दिल्ली हाईकोर्ट पहुंचे चिराग पासवान ने दी लोकसभा स्पीकर के फैसले को चुनौती। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने चिराग के चाचा पशुपति पारस को एलजेपी संसदीय दल के नेता पद पर दावे को दी है मंजूरी। मजबूती के साथ बंद हुआ शेयर बाजार, एक सौ चौरानवे अंकों की तेजी के साथ तिरपन हजार पचपन पर पहुंचा सेंसेक्स। निफ्टी में आई इकसठ अंकों की तेजी, पंद्रह हजार आठ सौ अस्सी पर पहुंचा निफ्टी। सुर्खियों के बाद अब बात आज की सबसे बड़ी खबर की। दो साल बाद नरेंद्र मोदी ने आज अपनी Cabinet का मेगा विस्तार किया। अपने सात साल के कार्यकाल में पीएम मोदी की Cabinet विस्तार में इतनी संख्या में मंत्रियों को शपथ नहीं दिलाई गई थी। मंत्रिमंडल में शामिल नेताओं के कुछ नाम तो पहले से ही तय थे, वहां कुछ नाम चौंकाने वाले थे। नए मंत्रियों को शपथ दिलाने से पहले कई मंत्रियों से इस्तीफे भी ले लिए गए। तो किस किस की हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल से छुट्टी और किसे मिली जगह, देखिए ये रिपोर्ट। Modi Cabinet का आज विस्तार हो गया। तिरतालीस मंत्रियों को शपथ दिलाई गई, जिसमें से पंद्रह Cabinet मंत्री हैं। अच्छा काम करने वाले मंत्रियों का प्रमोशन किया गया है और उन्हें Cabinet मंत्री बना दिया गया है, जबकि खराब काम करने पर तेरह मंत्रियों को मंत्रिमंडल से हटा दिया गया है। मंत्रिमंडल विस्तार में जेडीयू की एक बार फिर नहीं चली। पीएम मोदी ने जेडीयू को दो साल पुराना ऑफर यानी सिर्फ एक मंत्री पद देने का प्रस्ताव दिया था। जेडीयू चार मंत्री पद मांग रहा था और आखिरकार जेडीयू को ही झुकना पड़ा। एक साल पहले जेडीयू ने जो ऑफर नामंजूर कर दिया था उसे स्वीकार कर लिया है। जेडीयू की ओर से आरसीपी सिंह ने Cabinet मंत्री के रूप में शपथ ली। एलजेपी के पशुपति पारस भी Cabinet मंत्री बनाए गए हैं, जबकि अपना दल की अनुप्रिया पटेल को राज्य मंत्री बनाया गया है। आज शपथ ग्रहण के दौरान सबसे पहले बीजेपी सांसद और महाराष्ट्र के पूर्व सीएम नारायण राणे ने शपथ ली। इसके बाद असम के पूर्व सीएम सर्बानंद सोनोवाल, वीरेंद्र कुमार, ज्योतिरादित्य सिंधिया, आरसीपी सिंह, अश्विनी वैष्णव, पशुपति कुमार पारस, किरण रिजिजू, राजकुमार सिंह, हरदीप सिंह पुरी, मनसुख मंडाविया, भूपेंद्र यादव, पुरुषोत्तम रूपाला जी, किशन रेड्डी, अनुराग ठाकुर ने Cabinet मंत्री के रूप में शपथ ली। इसके अलावा 28 को राज्य मंत्री के रूप में शपथ दिलाई गई है। इससे पहले 13 मंत्रियों के इस्तीफे ले लिए गए, जिसमें केंद्रीय कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद, सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर, स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन सिंह, शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक, श्रम मंत्री संतोष गंगवार, केमिकल्स और फर्टिलाइजर मंत्री डीवी सदानंद गौड़ा का नाम शामिल है। इसके अलावा शिक्षा राज्य मंत्री संजय धोत्रे, महिला और बाल विकास राज्य मंत्री देवाश्री चौधरी, ग्राहक मामलों के मंत्रालय में राज्य मंत्री राव साहिब दानवे, केंद्रीय राज्य मंत्री प्रताप सारंगी, रतनलाल कटारिया, बाबुल सुप्रियो ने भी मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। सभी के इस्तीफे राष्ट्रपति ने स्वीकार भी कर लिए। Modi Cabinet का विस्तार हो गया है। कई लोगों की किस्मत चमकी और उन्हें मंत्री बना दिया गया, लेकिन कई लोग के अरमान दिल में ही रह गए। कुछ ऐसा ही यूपी में एनडीए की सहयोगी निषाद पार्टी के साथ हुआ है। एनडीए का सहयोगी ये दल भी दावा कर रहा था कि उसको भी Cabinet में जगह मिलनी चाहिए, तो दूसरी ओर एलजेपी में भी इसे लेकर रार छिड़ गई है। तो क्यों Cabinet विस्तार को लेकर नाराज दिख रहे हैं एनडीए के सहयोगी, देखिए ये रिपोर्ट। मोदी मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर उसके सहयोगियों में ही तनातनी देखी जा रही है। पारस को मंत्रिमंडल में शामिल होने के लिए बुलाया गया तो चिराग पासवान नाराज हो गए। उन्होंने तो यहां तक कह दिया कि एलजेपी मोदी सरकार के इस फैसले का विरोध करती है। बिहार में तो अभी चुनाव भी नहीं है, इसलिए बीजेपी को चिराग की चिंता भी नहीं है। लेकिन यूपी को लेकर जरूर बीजेपी की मुश्किलें बढ़ती दिख रही हैं, क्योंकि यहाँ विधानसभा चुनाव छह महीने बाद ही होना है और अभी हाल ही में हुए पंचायत सदस्यों के चुनावों में प्रदेश की जनता ने बता दिया था कि योगी सरकार की कुर्सी सुरक्षित नहीं है। इसके बाद से ही बीजेपी ने प्रदेश में छोटे दलों को साधना शुरू कर दिया। जिन दलों के नेता पहले बीजेपी के दरवाजे पर पहुंचकर बीजेपी नेताओं से मुलाकात की मिन्नतें करते थे, आज वो ही बीजेपी को आंखें दिखा रहे हैं और बीजेपी के वरिष्ठ नेता उनसे मुलाकात की कोशिश कर रहे हैं। सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी कभी एनडीए का हिस्सा हुआ करती थी, लेकिन ओपी राजभर की ये पार्टी इस बार बीजेपी को हटाने के लिए मैदान में है। राजभर को मनाने की बहुत कोशिशें हुई, लेकिन उन्होंने साफ कर दिया कि जब बात करने का समय था तब बीजेपी के दरवाजे बंद थे, अब हमने बीजेपी के लिए अपने दरवाजे बंद कर लिए हैं। यूपी के एक और क्षेत्रीय दल निषाद पार्टी के साथ तो बीजेपी का गठबंधन दो साल पहले ही हुआ है, लेकिन इस दल के साथ भी बीजेपी के रिश्ते सही नहीं चल रहे हैं। निषाद पार्टी को साधने के लिए जेपी नड्डा ने संजय निषाद से बात की, लेकिन संजय निषाद के तेवर तल्ख ही बने रहे। वो केंद्र और राज्य में हिस्सा मांग रहे हैं। यूपी में 2022 के विधानसभा चुनावों के बाद बनने वाली सरकार में उन्होंने डिप्टी सीएम का पद ही मांग लिया है। और आज मोदी मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर उन्होंने कहा कि यदि अनुप्रिया पटेल को पीएम मंत्री बना सकते हैं तो प्रवीण निषाद को क्यों नहीं। बीजेपी को 18 में गोरखपुर की हार को याद रखना चाहिए, जब निषादों के विरोध के चलते बीजेपी अपने सबसे मजबूत गढ़ में हार गई थी। 2019 में हमारे सहयोग से बीजेपी को 40 सीटों पर जीत मिली थी। यूपी में निषादों का 160 सीटों का प्रभाव है। यदि बीजेपी ने हमारी मांग पर विचार नहीं किया तो हमें भी बीजेपी के साथ अपने रिश्तों पर विचार करना होगा। मोदी मंत्रिमंडल के विस्तार के बाद एनडीए में घमासान छिड़ा हुआ है। सहयोगी नाराज दिखाई दे रहे हैं और अब इन्हें मनाने के लिए यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ को आगे आना पड़ रहा है। अपने सहयोगियों को मनाने और पार्टी के अंदर की रार को समाप्त करने के लिए योगी आदित्यनाथ बड़ा फैसला करने जा रहे हैं, जिससे विपक्ष की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। तो चुनावों से पहले यूपी में ऐसा क्या होने वाला है जिससे विपक्ष की बढ़ सकती हैं मुश्किलें, देखिए इस रिपोर्ट में।
केंद्रीय Cabinet में बड़े फेरबदल की खबरों के बीच उत्तर प्रदेश में सीएम योगी के Cabinet में भी बदलाव की सुगबुगाहट तेज हो गई है। संभावना जताई जा रही है कि अगले सप्ताह तक Cabinet का विस्तार हो सकता है। सहयोगी पार्टियों को मनाने में जुटी बीजेपी अब उन्हें Cabinet में जगह दे सकती है और नए रूप में Cabinet में फेरबदल करके आगामी चुनाव में उतरने की कोशिश की जा रही है। एक तरफ राजनीतिक फेरबदल के चलते केंद्र में हलचल मची हुई है, तो वहीं उत्तर प्रदेश में भी योगी टीम में विस्तार की खबरों ने पार्टी के नेताओं की धड़कनें तेज कर दी हैं। माना जा रहा है कि योगी के इस दांव से जातीय समीकरण साधने, सहयोगी पार्टियों को जगह देने और नाराजों को मनाने के लिए ये विस्तार किया जा रहा है। इसके अलावा अगर गैर विधायकों को मंत्री पद दिया जाता है तो विधान परिषद की खाली हुई चार सीटों को भी इस्तेमाल किया जा सकता है। उत्तर प्रदेश Cabinet में अधिकतम साठ मंत्री हो सकते हैं। मंत्री चेतन चौहान, कमल रानी वरुण और विजय कश्यप के निधन के बाद अब यूपी Cabinet में छह मंत्रियों की जगह खाली है। केंद्रीय विस्तार को देखते हुए यूपी में बदलाव किया जा सकता है। बता दें कि हाल ही में चर्चा तेज थी कि सीएम योगी को हटाया जा सकता है, लेकिन पार्टी के वरिष्ठ नेताओं ने सभी चर्चाओं को विराम देते हुए कहा कि फिलहाल ऐसे किसी भी बदलाव के बारे में पार्टी विचार नहीं कर रही है। वहीं गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने तो यहां तक कह दिया था कि यूपी का चुनाव योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में ही लड़ा जाएगा।
मोदी के बाद अब योगी Cabinet के विस्तार की तैयारी है। अब देखना है कि योगी कब अपनी Cabinet का विस्तार करते हैं और इन सब के बीच एक और राज्य में Cabinet विस्तार की तैयारियां चल रही हैं और वो राज्य है राजस्थान। अशोक गहलोत अपनी Cabinet का विस्तार कभी भी कर सकते हैं। इसमें पायलट समर्थकों को भी जगह दी जा सकती है। देखिए रिपोर्ट।
राजस्थान में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व डिप्टी सीएम सचिन पायलट के बीच तनातनी को खत्म करने के लिए कांग्रेस के सीनियर नेता और प्रदेश प्रभारी अजय माकन जयपुर पहुंच गए हैं। माकन ने कांग्रेस पदाधिकारियों के साथ गहलोत Cabinet विस्तार के फॉर्मूले पर चर्चा की।
सीएम हाउस में देर रात तक इस बारे में बैठक चली। इस दौरान एआईसीसी सचिव तरुण कुमार और राजस्थान कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा भी मौजूद थे। कांग्रेस सरकार में फ़िलहाल मंत्रिमंडल विस्तार और नियुक्तियाँ की जानी हैं और इसी को लेकर दोनों गुट आमने सामने हैं। अजय माकन के जयपुर आने की बात के साथ ही राज्य में मंत्रिमंडल विस्तार, राजनीतिक नियुक्तियों और संगठनात्मक नियुक्तियों की चर्चा जोरों पर आ गई है। सचिन पायलट के कुछ हफ़्ते पहले दिल्ली में डेरा डालने और समर्थकों की ओर से लगातार मांग के बाद पार्टी आलाकमान ने भी इस तरफ़ ध्यान दिया। अब आलाकमान की ओर से ये इच्छा जताई जा रही है कि गहलोत मंत्रिमंडल का विस्तार करें। इसके साथ ही राजनीतिक और संगठनात्मक नियुक्तियाँ भी की जाएँ। सीएम अशोक गहलोत ने ब्लॉक और जिला स्तर पर कुछ राजनीतिक नियुक्तियों की शुरुआत भी कर दी है, लेकिन इन नियुक्तियों में भी पार्टी के बागी प्रत्याशियों और भरतपुर में बीजेपी की महिला मोर्चा के जिला अध्यक्ष को राजनीतिक नियुक्ति देने से पायलट समर्थक खफा हैं। पायलट खेमे ने इसकी शिकायत भी अजय माकन से की। सीएम अशोक गहलोत फ़िलहाल मंत्रिमंडल के विस्तार के मूड में नहीं हैं और वे लगातार कोशिश कर रहे हैं कि मंत्रिमंडल विस्तार को टाला जाए और पायलट चाहते हैं कि सरकार में रिक्त पड़े राज्य, जिला और ब्लॉक स्तर के पदों पर पार्टी कार्यकर्ताओं को नियुक्त किया जाए। इसमें उनके समर्थक नेताओं और कार्यकर्ताओं को बराबर की भागीदारी मिले। मंत्रिमंडल का विस्तार कर उनके कोटे के हटाए गए मंत्रियों की जगह उन्हीं के कोटे से नए मंत्री बनाए जाएँ।
राजस्थान में गहलोत और पायलट के बीच की तल्खी खत्म होने के संकेत हैं, जिससे गहलोत को भी राहत मिलेगी, लेकिन पश्चिम बंगाल में सीएम ममता बनर्जी को राहत मिलते नहीं दिख रही है। हाईकोर्ट के एक जज के खिलाफ तल्ख टिप्पणी करना ममता बनर्जी की मुश्किलें बढ़ा रहा है। हाईकोर्ट ने ममता की टिप्पणी पर सख्त नाराज़गी जताने के साथ ही उन पर कार्रवाई की है। तो क्या कहा है ममता ने, देखिए ये रिपोर्ट। इस बार हुए विधानसभा चुनाव में ममता बनर्जी ने अपनी पारंपरिक सीट भवानीपुर को छोड़कर नंदीग्राम से चुनाव लड़ा था, लेकिन उन्हें हार मिली। बता दें, ममता नंदीग्राम सीट पर बीजेपी के शुभेंदु अधिकारी से 1956 वोटों से हार गई थी। नतीजे के दिन ही ममता ने वोटों की दोबारा गिनती की मांग की, जिसे चुनाव आयोग ने नहीं माना। इसके बाद चुनावी नतीजों के खिलाफ ममता कलकत्ता हाईकोर्ट चली गई। इस याचिका में उन्होंने शुभेंदु अधिकारी पर चुनाव में रिश्वतखोरी, भ्रष्टाचार और धर्म के आधार पर वोट मांगने के आरोप लगाए हैं और चुनाव रद्द करने की मांग की। इस केस की सुनवाई कौशिक चंद की बेंच कर रही थी। इस पर ममता बनर्जी ने उन्हें केस से अलग किए जाने की मांग की थी। उनका कहना था कि कौशिक चंद के बीजेपी से रिश्ते हैं। उनकी इस मांग पर अदालत ने पाँच लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। कोर्ट ने मामले में टिप्पणी करते हुए यह भी कहा कि ममता बनर्जी ने न्यायपालिका की छवि धूमिल करने की कोशिश की है। इससे पहले याचिका दायर करते समय ममता की ओर से कहा गया था कि जस्टिस चंदा की कथित फोटो सामने आई है, जिसमें वे भाजपा नेताओं के साथ दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में उन्हें इस केस से हट जाना चाहिए और ममता की यही मांग उन्हें भारी पड़ी और कोर्ट ने उन पर ही जुर्माना लगा दिया। अब कोर्ट के इस आदेश पर क्या होगा ममता का अगला कदम? क्या वाकई कौशिक चंद पर लगाए गए आरोप सही हैं और इसे छुपाने के लिए ममता के खिलाफ जा रहा है कोर्ट?
बंगाल में ममता मुश्किल में दिख रही हैं। चुनावों को लेकर उन्होंने कोर्ट में याचिका भी लगा रखी है, लेकिन ममता को राहत मिलती नहीं दिख रही है। मुश्किलों में बिहार कांग्रेस भी दिखाई दे रही है। पार्टी के विधायकों पर जेडीयू की नजर लगी हुई है। इसे लेकर पार्टी को एकजुट रखने की कोशिश तेज हो गई है। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी भी बिहार के नेताओं से लगातार मिल रहे हैं। तो राहुल ने बिहार के कांग्रेस नेताओं को क्या दिया संदेश, देखिए।
देश की सबसे पुरानी पार्टी कांग्रेस इस वक्त कई राज्यों में कलह का सामना कर रही है। पंजाब से लेकर राजस्थान और हरियाणा में नेता पार्टी के खिलाफ ही हुंकार भर रहे हैं। बिहार में भी अंदर खाने बगावती सुर उठने लगे हैं, जिसे शांत कराने के लिए राहुल गांधी तमाम कोशिशें कर रहे हैं। आज उन्होंने बिहार इकाई के कई वरिष्ठ नेताओं से मुलाकात की और प्रदेश कांग्रेस समिति में संभावित बदलावों को लेकर अपनी राय दी। सूत्रों के मुताबिक राहुल गांधी के आवास बारह तुगलक लेन पर पहुंचकर उनसे मुलाकात करने वाले नेताओं में पूर्व केंद्रीय मंत्री शकील अहमद, वरिष्ठ नेता अखिलेश प्रसाद सिंह, निखिल कुमार, अवधेश सिंह, अशोक राम, अनिल शर्मा और अजीत शर्मा शामिल थे। बताया जा रहा है कि इस बैठक में राहुल गांधी ने एकजुटता का संदेश दिया, साथ ही पार्टी को मजबूत बनाने की बात भी कही। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस नेता मीरा कुमार ने कहा कि कांग्रेस को कैसे मजबूत किया जाए, इस विषय पर राहुल गांधी राय जान रहे हैं, इसीलिए उन्होंने वरिष्ठ नेताओं को आमंत्रित किया है। कहा जा रहा है कि केंद्रीय नेतृत्व प्रदेश कांग्रेस में किसी बड़े परिवर्तन के पहले सभी बड़े नेताओं सहित विधायकों की राय जानना चाहता है। वैसे माना जा रहा है कि केंद्रीय नेतृत्व सभी के साथ बैठक कर विरोधी दलों को पार्टी में एकजुटता का संदेश देना चाहता है। ये बैठक राहुल ने ऐसे समय में बुलाई है जब जेडीयू के नेता सार्वजनिक तौर पर कांग्रेस में टूट का दावा करते आ रहे हैं। ऐसे में कांग्रेस पार्टी नेतृत्व किसी भी तरह रिस्क लेने के मूड में नहीं है। अब देखना होगा कि राहुल गांधी की ये मुलाकात हाथ को मजबूत बनाती है या नहीं।
और बुलेटिन के आखिर में बात किसानों के बड़े ऐलान की। कृषि कानूनों के विरोध में चल रहे kisan andolan का अब तक कोई हल नहीं निकल पाया है। किसानों और सरकार के बीच अब तक 11 दौर की बातचीत हो चुकी है, लेकिन परिणाम शून्य रहा। हालाँकि किसानों ने साफ कर दिया है कि सरकार बात करे या ना करे, कानून जब तक वापस नहीं होगा हम यहां से वापस नहीं जाएँगे। और अब किसानों ने 8 जुलाई यानी कल बड़ा आंदोलन करने का ऐलान किया है। अब किस मुद्दे पर किसान कर रहे हैं आंदोलन, देखिए रिपोर्ट। किसान कृषि कानून रद्द करने की मांग को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। हालाँकि अभी तक कोई हल नहीं निकल सका है। अब ऐसे में एक और मुद्दे को लेकर किसानों की नाराजगी सरकार से बढ़ती जा रही है। किसानों ने अब ईंधन की बढ़ती मांग को लेकर भी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। बता दें कि संयुक्त किसान मोर्चा ने 8 जुलाई को देश भर में प्रदर्शन कर ईंधन की बढ़ती कीमतों का विरोध जताने का फैसला लिया है। इसके साथ ही हरियाणा, उत्तर प्रदेश व चंडीगढ़ में किसानों के साथ ही समर्थकों पर दर्ज मुकदमे जल्द वापस लेने की मांग की गई है।
कुंडली बॉर्डर पर संयुक्त किसान मोर्चा से जुड़े संगठनों की बैठक हुई, जिसमें देश भर से सड़सठ किसान संगठन शामिल हुए और बैठक में कहा गया कि ईंधन की कीमत लगातार बढ़ती जा रही है और पेट्रोल डीजल के दाम कई जगह सौ के पार पहुँच गए हैं। इस तरह ही गैस सिलेंडर के दाम लगातार बढ़ाए जा रहे हैं। मोर्चा ने लोगों से राज्य के और राष्ट्रीय राजमार्गों पर सुबह 10 बजे से दोपहर 12 बजे तक बाहर आने और अपनी गाड़ियों को लाने के लिए कहा। उन्होंने कहा, आपके पास जो भी वाहन है, tractor, trolley, car, scooter, bus, उसे निकटतम राज्य या राष्ट्रीय राजमार्ग पर लाएँ और वहाँ पार्क करें, लेकिन ट्रैफिक जाम ना लगाएँ। उन्होंने विरोध में एलपीजी सिलेंडर लाने को भी कहा। किसान नेता ने लोगों से रात 12 बजे 8 मिनट के लिए अपने वाहनों का हॉर्न बजाने की भी अपील की। कृषि कानूनों के लिए लड़ रहे किसानों ने अब ईंधन और गैस सिलेंडर के बढ़ते दामों के लिए भी आवाज उठाई है। अब देखते हैं कि क्या सरकार इस पर ध्यान देगी या फिर यहाँ भी किसानों को अनसुना किया जाएगा। दिन भर की बड़ी खबरों में आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।